Hey guys, welcome back to another video तेखो, study hub आज आपके लिए लेके आया है एक छोटा साही topic कितने नमबर का सर एक नमबर का लेकिन इस topic को समझने आपके लिए ज़रूरी इसलिए भी हो जाता है कि क्या हमारे अगर boards के exams में एक नमबर का mention है तो क्या ये topic अपने आप में important नहीं है बिल्कुल भी ऐसा नहीं है इस वीडियो में आपको वही समझाने वाला हूँ कि class allowed physics में mathematical tools में आपके syllabus में mention है idea of definite integrals simple एक और आपको question भी कितना नहीं सर एक नमबर का नहीं जहाँ पर हमें कोई एक simple integral दे दिया जाएगा definite integrals का मदलब सर limit specify कर दी जाएगी तो वहाँ पर हम idea of definite integrals यूज़ करके अपना question solve कर लेंगे और हमारा एक नमबर जे में क्या वहीं तक कहानी होगी definite integrals की नहीं उसी तरह से जैंसे जैंसे physics में आगे पढ़ते जाओगे पुरे allowed 12 में आपके पास जब भी expressions करोगे तो expressions में आपके पास derive करते हैं आपके पास बोद बार ऐसा होगा कि आपको idea differentiation integration mathematical tools का idea लगना start हो जाएगा इसलिए class alone physics के पहले यूनिट को आप start करते हो हुआँ पे mathematical tools को पढ़ा जाता है एक ऐसी ही example आपके लिए लेके आया हूँ इस वीडियो में तो question को समझाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं कहा है तो please चैनल को subscribe कर लेना bell icon को भी दवाना ताकि ऐसी ही और भी important videos आपको सबसे पहले मिल जाएं तो देखो question हमारे पास था कि electric potential point charge की वज़े से जब हम सब derive कर रहे होते हैं तो हमारे पास expression कुछ इस तरह से निकल के आता है कि हमें जो है integral निकालना है infinity से लेकर r तक कि इसका minus 1 by 4 by epsilon 0 q by x square dx सब यहां तक तो हम question को derive कर लेंगे लेकिन integral को हमने अच्छे से पढ़ा ही नहीं था ठीक है तो यहां से हमारे पास फिर हम सर हम परेशान होने शुरू हो जाती है यहां से हमारे integral with respect to dx से तो हमें पता है सिर्फ इस टर्म का integral निकल के आना है तो यहां से हम सर की minus q by 4 by epsilon 0 integral से बाहर ले लेंगे integral हमारे कहां से कहां तक है infinity to r यह वाला infinity to r वाला concept आप क्या समझोगे class 12 में लेकिन यहां पर आप यह समझोगे कि जो हमारी limit से वो कहां से कहां है infinity से लेकर r तक और integral किसका अगर सर x raised to power minus 2 dx का इसका मतलब सर 1 upon x square ही तो हम लिख सकते हैं x raised to power minus 2 इसलिए हमने 1 by x square को लिख दिया x raised to power minus 2 सर हमने integration के एक फार्मला पढ़ा हुआ था x raised to power n dx जब कभी भी करें तो हम लिखते हैं x raised to power n plus 1 whole divided by n plus 1 और यहां पर एक integration constant c लगा लेते हैं ठीक है यहां तक यहां से सार x raised to power minus 2 का integral जब करें तो minus q by 4 pi epsilon not x raised to power minus 2 का integral सार x raised to power यहां पर गर रहा हूँ x raised to power minus 2 plus 1 whole divided by minus 2 plus 1 which means x raised to power minus 1 upon minus 1 तो इसका मतलब इस equal में लिए सकता हम minus 1 by x तो सर यह minus 1 by x जो हमारे पास वो तो आच्छा चलो एक बर लिख लो x raised to power minus 1 upon minus 1 कहां से कहां से infinity से लेकर r तक ठीक है यहां तक सर यह minus और यह minus plus हो जाएगा तो हमारे पास q by 4 pi epsilon not x raised to power minus 1 को ही मैं लिख सकता हूँ 1 by x सर हम लिख देंगे 1 by x limit कहां से कहां तक है infinity to r यहां तक लिए है और हमने idea definite integrals में क्या सीखा था सर हमने सीखा था कि जब एक बार हमने integral कर लिया तो अब हम क्या करेंगे upper limit minus lower limit तो यहां से q by 4 pi epsilon not करेंगे upper limit सर हमारे पास r है तो एक बार हो जाएगा 1 by r minus upper limit minus lower limit तो यहां पर 1 by infinity 1 by infinity सर हमारा 0 हो जाएगा इसलिए q by 4 pi epsilon not r जो है वो electric potential निकल किया जाता है due to a point charge electric potential due to a point charge पढ़ना हमारा मकसद नहीं था इस वीडियो में इस वीडियो में हमारा मकसद था पढ़ने का कि सब जो class allowance के starting में ही mathematical tools को पढ़ते हैं उसकी application आप इस तरह के topics में देख सकते हो इसी तरह की ओव भी वीडियो में आपके लिए क्या होँगा इसी चैनल पे तो प्लीज एक पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को like भी कर देना तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई